उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ के थाना बहादुरगढ़ क्षेत्र में 12 वर्षीय किशोरी के अपहरण का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि परिजनों के अनुसार लापता युवती को युवकों के द्वारा कई दिनों से जान से मारने की धमकी दी जा रही थी, जिसकी शिकायत थाना बहादुरगढ़ में पीड़ित के परिजनों के द्वारा दी गई थी, जहां पुलिस ने पीड़ित परिवार के शिकायती पत्र पर कोई संज्ञान नहीं लिया, जिसका पीड़ित परिवार को 12 वर्षीय नाबालिग किशोरी के गायब होने का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, जिसका जिम्मेदार पीड़ित परिवार थाने में बैठे कर्मचारियों को मान रही है। पीड़ित परिवार का कहना है कि यदि समय रहते शिकायती पत्र के अनुसार संज्ञान लिया जाता तो 12 वर्षीय युवती गायब न होती। वहीं पुलिस भी अपहृता किशोरी की मां के थाने में शिकायत पत्र पर मुकदमा दर्ज कर कार्यवाही की बात कर रही है, जहां पुलिस क्षेत्राधिकारी गढ़मुक्तेश्वर पवन कुमार ने बताया कि मां कौशल देवी के शिकायत पत्र अभियोग पंजीकृत कर अपहृता की बरामदगी के लिए टीम गठित कर दी गई है, जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
वो मारने की धमकी देते थे बार बार आ करते उठाने की धमकी देते थे न जहाँ भी होएगा उठवा लेंगे।
हम्म।
और खूब गाली गुप्तार घर पे भी उठाने की भी थाने गई थी। दो दिन पहले तो कोई सुनवाई नहीं करी थी।
हम्म। हम्म।
और कुछ बात नहीं, जब मेरी लड़की चली गई, जब मेरी सुनवाई हुई है बाद।
जी हमारी बहन है एक बारह साल की लड़की है उसके परेशान करते थे छेड़खानी करते थे गायब करने की धमकी देते थे।
हम्म। हम्म।
हमने परसों शिकायत करी थाने में उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं करी।
हम्म हम्म फिर?
जी दो दिन बाद हमारी बहन गायब होगी दो लड़के बाइक पे ले गए कार्रवाई करी जाए अपहरण कर लिया है।
हम्म। हम्म।
ये कल दिनांक एक बारह दो हज़ार बीस को थाना बहादुरगढ़ थाना क्षेत्र के एक गांव में पीड़िता की मां द्वारा एक तहरीर दी गई, जिसमें उसने बताया कि उसकी लड़की को उसके पड़ोस में रहने वाले एक युवक द्वारा बहला फुसलाकर घर से कहीं ले जाया गया है। इस तहरीरी सूचना पर थाने पर अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है, टीमें गठित कर ली गई हैं और खोजबीन की जा रही है। बाकी परिवारीजनों के मोबाइल नंबर प्राप्त करके सर्विलांस पर लगाए जा रहे हैं।
हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।